बड़ी कबर जबलपूर से है जहां चलती बस में ड्राइवर को आया हार्ट अटेक मेट्रो बस चला रहे ड्राइवर को हार्ट अटेक आया है तो बस ने आटो बाइक सवार को रूदा है बस ड्राइवर समयत दू की मौत हुई है उच्छे घायल हुई है ड्राइबर हरदेब पाल की मौके पर ही मौत हुई है तो दो बच्चों समेत पांच लूग घायल हुए है सबी घायलों को अस्पताल में भरती कराया है और घटना का CCTV फोटेज भी सामने आया है तो बड़ी खबर आको बता रहे हैं अबलपूर से जहां चलती बस में ड्राइबर को हार्ट अटेक आया है मेट्रो बस चला रहे ड्राइबर को अचानक से हार्ट अटेक आया और बस ने आटो बाइक सवार को रोन दिया तो बस ड्राइबर समेत दू की मौत हो गई है और छे घायल हुए है ड्राइबर हर देपाल की मौके पर ही मौत हुई है तो दो बच्चों समेट पांच लोग घायलू है सबी घायलू को अस्पताल में भरती कराया गया है घटना का CCS TV पुटेच भी सामने आया है तो बड़ी खबर आपको जबलपुट से बता रहे हैं जहां चलती बस में ड्राइबर को हार्ट अटेक आया है मेटो बस चला रही ड्राइबर को हार्ट अटेक आया है और जिसके चलते बस ने ओटो बाइक सबार को रोन दिया है बस ड्राइबर समेट दू की मौके पर ही मौत हुई है उच्छे घायलू है तो ड्राइबर हर्देब पाल की मौके पर ही मौत हुई है दो बच्चे समित बाच लोग घायल हुए है सभी घायलों को अस्पताल में भरती कराए गया है और घटना का CCTV फोटेज भी सामने आया है तो बड़ी कबर आपको जबलपुर से बता रहे हैं जहां बस ड्राइबर को हार्ट इटेक आया है जिसके चलते आपको बता दे कि बस ने कई लोगों को अपनी चपेट में ले लिया है तो दो लोगों की मौत और छे लोग घायल बता ज़ा रहे है तो बड़ी कबर आपको बता रहे है तो एसी कबर पर देक अपडेट के लिए हमाई साथ जबलपुर से सहियो की आश्री तिवारी जुड़ चुके हैं आश्री सक्यादिक जानकरी आखिर कैसे ड्राइबर को हाट अटेक आया और फिलहाल गायलों की हालत कैसे बता ही जा रही है और उसमें यह बस का जो ड्राइवर है यह पता चला है कि उसको अटेक टाइप का आया था जिसको वो अनंतित होगे पर और कई लोहों को इसमें से चपेट पे ले लिए जैसे इरिक का पाइक्स और बच्चे वहां से जा रहे थे वो अनंतित होगे दमोनाता काफी बड़ा जाता है जहां से चाफिक जबलपूर का आदा अंतित होता है कालोनियों को डबल अप होती है वहां को लेके धन्यवाद आपका इस कबर पाद इकजानकारी के लिए बड़ी कबर आपको जबलपूर से बता रहे हैं जहां चलती बस में ड्राइवर को अचानक से हार्ट अट जो गाता है कि दो लोगों की मौत हुई है और छे लोग घायल बता जा रहे है सबी घायलों को अस्पताल में भरती किया गया है तो ड्राइवर हर्देव पाल की मौके पर ही मौत हुई है तो बड़ी कबर आपको जबलपुर से बता रहे हैं जहां चलती बस में ड्राइबर को अचानक से हार्ट अटेक आया जिसके चलते ड्राइबर की मौक्य परी मौत हुई है और घटना का CCTV पोटेज भी सामने आए है तो आपको बता दे कि दो लोगों की मौत और छे लोग घायल बता जा रहे हैं सभी घायलों का अस्पताल में इलाज जारी है तो बड़ी कबर आपको जबलपुर से बता रहे हैं जहां चलती बस में ड्राइबर को हार्ट अटेक आया जिसके चलते बस ने कई लोगों को अपनी चपेट में ले लिया है घटना का CCTV पोटेज भी सामने आ है आपको अदा दे कि इस घटना में दो लोगों की मौत हुई ह और छे लोग घायल बता जा रहे हैं सभी घायलों को हस्पताल में भर्ती कराए गया है